स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल मेडिसिन नॉलेज में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Pregabanyl NT tablet के बारे में। आज हम जानेंगे इस टेबलेट के बेनिफिट्स, यूज, डोज एवं साइड इफेक्ट के बारे में। उससे पहले दोस्तों, दवाइयों के बारे में जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, साथ में बेल आइकन वाली घंटी को भी दबा दें, जिससे आपको लगातार नई नई वीडियो मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, Pregabanyl NT tablet जिसे ली फोर्ट फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है, जिसकी 10 टेबलेट की प्राइस एक सौ पचपन रुपये होते हैं, जिसे आप आसानी से किसी भी केमिस्ट शॉप से या मेडिकल स्टोर से इस टेबलेट को खरीद सकते हैं। दोस्तों, इस टेबलेट के अन्य पॉपुलर ब्रांड के बारे में बात करें तो इस टेबलेट के अन्य पॉपुलर ब्रांड हैं Pregalin NT tablet, Pregaba NT tablet, Pregados NT तथा नर्वमैक्स एसआर इत्यादि पॉपुलर ब्रांड से भी आप इस टेबलेट को खरीद सकते हैं। दोस्तों, इस टेबलेट में उपस्थित कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इस टेबलेट के अंदर Pregabalin 75 mg तथा Nortriptyline 10 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होता है। दोस्तों, इस टेबलेट के उपयोग के बारे में बात करें तो इस टेबलेट का उपयोग डॉक्टर न्यूरोपैथी पेन को ट्रीट करने के लिए उपयोग में लेते हैं। उसके अलावा दोस्तों, नसों को दर्द को ठीक करने के लिए डॉक्टर इस टेबलेट को देते हैं। उसके अलावा नसों की कमजोरी हो गया हो या नस डैमेज हो गया हो, उन सबको ठीक करने के लिए डॉक्टर इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। उसके अलावा दोस्तों, डायबिटिक फेरल न्यूरोपैथी एक, एक समस्या होती है जिसमें डायबिटिक के पेशेंट के नसों में, पैर के नसों में दर्द होने लगता है, उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर इस टेबलेट को प्रिस्क्राइब करते हैं। उसके अलावा दोस्तों, साइटिका की समस्या हो या लकवा की समस्या हो, उसमें भी डॉक्टर इस टेबलेट को अन्य टेबलेट के साथ उपयोग में देते हैं। उसके अलावा दोस्तों, इस टेबलेट का उपयोग नसों में झुनझुनाहट, ब्लड सर्कुलेशन का अच्छा से होना, नसों में दर्द होना या नसों में जलन होना, कमर दर्द, साइटिका, हाथ पैर का कांपना, बुढ़ापे की कमजोरी, बुढ़ापे में हाथ पैर में दर्द होना, नसों में दर्द होना, कमर दर्द होना, कमर में नसों का तड़कना, पैर के तलवे में जलन होना, इन सब कंडीशन में इस टेबलेट को डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। दोस्तों, इस टेबलेट के डोज के बारे में बात करें तो डोज डॉक्टर पेशेंट की कंडीशन तथा बॉडी वेट को देखकर डिसाइड करते हैं। दोस्तों, ये टैबलेट या अन्य किसी भी टैबलेट का उपयोग आप वीडियो देखकर या अन्य किसी माध्यम से न लें। यदि उपयोग ले रहे हो तो डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन लेकर ही, डॉक्टर से सलाह लेकर ही उपयोग करें। दोस्तों, इस टैबलेट को ओडी यानी दिन में एक बार रात के समय दिया जाता है, क्योंकि इस टैबलेट को खाने के बाद हमेशा डिजनेस, चक्कर टाइप या फिर सुस्ती बना रहता है। इस कारण इस टैबलेट को रात में सोने के टाइम दिया जाता है। दोस्तों, प्रिकॉशन यानी सावधानी के बारे में बात करें कि किन लोगों को इस टेबलेट से सावधानी बरतना चाहिए, तो जो किडनी, लीवर, हार्ट, डायबिटीज के पेशेंट हैं उसे इस टेबलेट का उपयोग अपने से नहीं करना चाहिए। यदि उपयोग कर रहे हो तो डॉक्टर से सलाह लेकर ही उपयोग करना चाहिए तथा प्रेग्नेंट तथा ब्रेस्ट फीडिंग महिलाओं को इस टेबलेट का उपयोग नहीं करना चाहिए। दोस्तों, लास्ट में इस इस टेबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो इस टेबलेट में उपस्थित कंटेंट से यदि आपको एलर्जी है तो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं। जैसे कि इस टेबलेट को लेने के बाद यदि आपको चक्कर जैसा महसूस हो रहा है या सुस्ती सुस्ती लग रहा हो या चक्कर आ रहा हो या नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक, कब्ज, गैस, अपच, खुजली, लाल चकत्ते, ऐसा कुछ साइड इफेक्ट दिखाई दे रहा हो तो आप इस टैबलेट को उपयोग में लेना बंद करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। तो यह था दोस्तों Pregabanyl NT tablet के उपयोग के बारे में जानकारी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जिससे आपको लगातार नई नई वीडियो मिलती रहे। सो धन्यवाद दोस्तों।